Hello friends, welcome to my YouTube channel. So friends, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं कीवर्ड्स के बारे में। बेसिकली कीवर्ड्स क्या होता है और ये कैसे इसका यूज़ होता है, इसकी मीनिंग क्या होती है प्रोग्रामिंग में। तो जब भी हम किसी प्लेटफॉर्म पे अपना कोडिंग करते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं, like Java, C, C plus plus या कोई भी हो, तो वहाँ हम बहुत सारे सिंटेक्स को, रूल्स को फॉलो करते हैं। कीवर्ड्स भी वही रूल्स का एक पार्ट है। ये एक रिजर्व वर्ड है जो प्रोग्रामिंग में यूज़ होता है, जिसका माना वो खुद प्रोग्रामिंग यानी कि जो कंपाइलर होता है वो खुद उसका माना जानता है कि मुझे इसका माना क्या निकालना है। यानी कि हम ओवरऑल कह सकते हैं कि ये एक वर्ड है जो रिजर्व वर्ड है और प्रोग्रामिंग में हम यूज़ करते हैं और इसकी डिफिनीशन हम नहीं देते, इसकी डिफिनीशन ऑलरेडी डिफाइन की जा चुकी है, यानी प्री डिफाइन वर्ड है और ये वर्ड रिजर्व्ड है जो कंपाइलर इसको खुद समझता है। एग्जाम्पल के तौर पे int, char, boolean, void, float, class etcetera, ठीक है। और भी बहुत सारे कीवर्ड्स इसमें हैं। बेसिकली जावा में मैंने सारे कीवर्ड्स को मेंशन करा है, इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाई है, आप चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं और कीवर्ड्स को समझ सकते हैं और बेहतर, और कौन सा कीवर्ड्स कहाँ यूज़ होता है उसको भी मैंने मेंशन करा है। सो बेसिकली कीवर्ड्स सारे रिजर्व वर्ड और प्री डिफाइंड वर्ड, ठीक है। ये प्री डिफाइंड वर्ड होता है, रिजर्व वर्ड होता है और किसी भी कीवर्ड को हम एज अ वेरिएबल यूज़ नहीं कर सकते। वेरिएबल खुद हम डिफाइन करते हैं और एक सिंटेक्स के अकॉर्डिंग हम कोई भी इसका नाम दे सकते हैं। कीवर्ड्स को हम एज अ ऑब्जेक्ट यूज़ नहीं कर सकते और किसी क्लास का नाम हम कीवर्ड नहीं रख सकते, क्योंकि ये आउट ऑफ सिंटेक्स हो जाएगा और ऐसा करने पे हमें एक एरर फ्लैग करेगा कंपाइलर। जैसे कि एग्जांपल में यहाँ दिया हुआ है int value equal to ten. अगर हम सिर्फ वैल्यू इक्वल टू टेन लिखेंगे तो कंपाइलर समझ नहीं पाएगा कि ये क्या है, क्योंकि उसको पता नहीं है कि वैल्यू मतलब वैल्यू क्या पुट करा है और मुझे क्या डिफाइन करना है, क्योंकि वो तो as a set of instruction समझता है। तो जैसे ही मैंने इंट टाइप करा तो वो समझेगा कि ये वैल्यू इंटीजर टाइप का है। वैसे नेम है, अगर हम कैर हटा दें तो कंपाइलर फिर भी नहीं समझेगा कि मुझे मिला क्या है, किस तरह की इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है। और जैसे ही हम उसे कैर, अ, टाइप का अगर वेरिएबल बनाएंगे तो वो समझ जाएगा कि ये कैरेक्टर टाइप का इन्फॉर्मेशन है। सो ओवरऑल हम कह सकते हैं कीवर्ड सारे रिजर्व वर्ड। इस कीवर्ड का जो रिजर्व वर्ड होता है हम उसको अपने साइड से डिफाइन नहीं कर सकते हैं, ये प्री डिफाइन होता है। आगे हम देखेंगे identifier के बारे में। Identifier क्या होता है? जैसा कीवर्ड से एक रिजर्व वर्ड है, identifier प्रोग्रामर खुद लिखता है, यानी कि int num equal to seventy। Int तो एक कीवर्ड है और और जो नम है वो identifier है, यानी कि वो आइडेंटिटी, उसकी पहचान क्या है। तो प्रोग्रामिंग में जिसकी पहचान प्रोग्रामर खुद कराता है उसको identifier कहते हैं। इसका डेफिनेशन है, identifier are name given to the different entities such as a constant, वेरिएबल, स्ट्रक्चर, फंक्शन, ठीक है। अगर हम कोई मेथड या फंक्शन बनाते हैं तो वो भी एक identifier है। अगर कोई स्ट्रक्चर बनाते हैं तो वो भी एक identifier है। वेरिएबल भी एक identifier है और कांस्टेंट वो भी एक identifier है। जैसे कि फाइनल और कॉन्स्ट, जावा में फाइनल यूज़ होता है और सी में कॉन्स्ट यूज़ होता है, तो ये भी एक identifier है, यानी कि पी आई, पी आई यहाँ पर क्या है, identifier है। फाइनल और कॉन्स्ट एक कीवर्ड है, ठीक है। पाई की वैल्यू फिक्स है और इसको चेंज नहीं किया जा सकता। जैसे वॉइड ऐड, ऐड भी यहाँ पर identifier है। हम चाहें तो ऐड वन, ऐड टू या ऐड डेसिमल कुछ भी लिख सकते हैं मेथड का नाम, तो ये एक identifier है। पर वाइड की जगह तो वाइड ही होगा क्योंकि ये कीवर्ड है, इसको हम चेंज नहीं कर सकते। ऐसे क्लास, क्लास एक कीवर्ड है, स्टूडेंट एक identifier है क्योंकि यूज़र लिखा हुआ है, यूज़र ने खुद लिखा है स्टूडेंट। हम चाहें तो स्टूडेंट वन टू थ्री या टीचर भी लिख सकते हैं क्लास का नाम। तो जो नाम हम programming में बदल सकते हैं उसको identifier कहते हैं, या हम खुद अपने तरफ से देते हैं विथ अ डेटा टाइप या विथ अ कीवर्ड्स, उसको हम identifier कहते हैं। So basically overall keywords are a reserve word और identifier which are given by user, ठीक है, जो यूज़र के द्वारा दिया जाए वो identifier है, और जो पहले से वर्ड कंपाइलर या programming स्ट्रक्चर में रिजर्व हो उसको कीवर्ड्स, उसको कीवर्ड्स कहते हैं। सो ओवरऑल एक छोटा सा डेफिनेशन था, और ये वर्ड्स बहुत बार सुनने को मिलता है जब जो भी, अ, कंप्यूटर के स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो ये उनके लिए वीडियो है जो इस वर्ड से, इस डेफिनेशन से अननोन थे, और जिनको पता है तो वो तो अच्छी बात है। तो ओवरऑल यही डेफिनेशन है इसका, और यही कहते हैं identifier और कीवर्ड्स। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, और कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट पे ज़रूर दे सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Have a nice day.